नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूं आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं गाड़ी के एसी सिस्टम के बारे में, कैसे इसको घर पे क्लीन करते हैं, क्या सही तरीका होता है, क्या है। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी अपनी गाड़ी के एसी सिस्टम को क्लीन करने के बारे में, जो होम रेमेडीज बताते हैं। देखो, डैशबोर्ड खुल के तो पूरा एसी क्लीन होता ही होता है। अगर आपके एसी में कोई दिक्कत आ रही है, मान लो लीकेज है, गैस की लीकेज है, या फिर कॉइल आपकी बहुत जाम हो रखी है, बहुत वहाँ पे डेब्रिस जम रखी है, तब तो ये पूरा डैशबोर्ड खुलता है। उसके लिए सर मैं आपको बता दूं, आपको नीचे एक चैनल रिकमेंड करूंगा, वो सर बहुत मेहनत करते हैं, उनसे मैं बहुत कुछ सीखता हूँ, डाउन टू अर्थ नेचर है उनका। तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दूंगा उस वीडियो का, आप वो वीडियो जाके जरूर देखना। अगर आपको खाली कॉइल क्लीन करनी है, मतलब नॉर्मल है अगर आपका सिस्टम, तब आपको खाली एयर कंडीशनर क्लीनर चाहिए जो फॉर्म वाला होता है। और अगर आपकी गाड़ी में चूहों की स्मेल है बहुत ज़्यादा, मतलब मान लो कभी चूहा मर गया था, तब उसके लिए आप लाइजोल यूज़ कर सकते हैं इसके साथ में। ये डिसइंफेक्टेंट क्लीनर होता है और बहुत अच्छी तरह से काम करता है, मेरा आजमाया हुआ है ये। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पे इस फॉर्म क्लीनर के साथ में एसी वेंट्स क्लीन करने की, कुछ ना कुछ क्लीन करते रहते हैं। पर जो आज मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ ना, बहुत यूनिक है और आप देख के सच में दाद देंगे कि यार ये ट्रिक तो बहुत ज़बरदस्त है, राइट। तो ऐसे आपको पाइप लगा लेनी है और ये जो मैं तरीका बता रहा हूँ ना, सबसे पहले ये आपको बता रहा हूँ, अगर आपकी गाड़ी में चूहे घुस चुके थे और बहुत गंदी स्मेल अगर आती है वहाँ से, तब आपको लाइजोल लेना है एक ढक्कन में, ठीक है। एक ढक्कन में लेने के बाद में <clears throat> ये बहुत आजमाया हुआ तरीका याद रखना। इसको लेने के बाद में आपको क्या करना है, एक सिरिंज लेनी है छोटी सी और लाइजोल लेना है, इसमें सिरिंज में भरना है, ज़्यादा नहीं, दो मतलब दो एम एल बहुत है यार, डेढ़ से दो एम एल बहुत ज़्यादा है। तो इस सिरिंज में आप क्या करेंगे, लाइजोल भर लेंगे। ये मैं एक चीज़ बता दूं सर, इसको छोटी मोटी चीज़ मत समझना, लाइजोल बहुत ही बढ़िया डिसइंफेक्टेंट होता है। तो ये आपके चूहों की जो स्मेल है ना, उसको इतना ज़बरदस्त साफ कर देगा, बैक्टीरिया सारे किल कर देगा अंदर के। तो लाइजोल को क्या करना ना, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जो खाली आपकी जो पाइप है आगे वाली, इसमें इंजेक्ट कर देना है, ठीक है। जितना इंजेक्ट हो पाए उतना बढ़िया है। ऐसा नहीं है कि आपने जितना सिरिंज में भरा है उतना पूरा इसमें डाल दो, जितना जा पाए उतना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एक बार भर देंगे, दूसरी बार मतलब स्प्रे करने के बाद में तीसरी बार भर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, क्योंकि क्या है ना, अंदर एयर एकुमुलेट मतलब बिल्ड बिल्डअप हो रखी है, तो हो सकता है पूरा अंदर नहीं जाएगा। तो जितना हो सके उतना बढ़िया है। तो ये लाइजोल अभी जो है मैंने आगे इसके लगा लिया है और इससे मैं आपको दिखाऊंगा अभी एक बहुत ज़बरदस्त ट्रिक। अब आपको क्या करना है ना, गाड़ी के नीचे आपको एसी ऑन करके देखना है कि पानी कहाँ पे ड्रिप हो रहा है। जब एसी ऑन करते हैं तो पानी नीचे ड्रिप होता है ना, तो वो पॉइंट ढूंढना है कि कहाँ पे मेरे एसी का पानी नीचे ड्रिप हो रहा है। तो अब मैं आ गया हूँ गाड़ी के नीचे और गाड़ी के नीचे आप देखेंगे यहाँ पे ऑलरेडी मेरा साइलेंसर टूट रखा है यार, इसकी भी वीडियो मैं देखूंगा कब तक बना पाता हूँ, दो महीने हो गए इसको ऐसे ही पड़े हुए। तो ये आगे वाला छोटी ढोलकी है और यहाँ पे जो हीट शील्ड लग रखी है ना छोटी सी, जस्ट इसके बगल में देखेंगे यहाँ पे एक नोजल सी है। तो ये वाली नोजल आपको ढूंढनी है अपनी गाड़ी में। ये क्या है, एसी का जो वाटर होता है ना, मतलब जो कंडेंसेशन से वहाँ पे पानी बन जाता है, उसका ड्रेनेज है।
यहाँ से ड्रेन होता है वो। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा पता क्या होता है, ये आपकी cooling coil के पीछे से निकलती है, मतलब रियर साइड से। आगे cooling coil के आगे वाली साइड में आपका एसी का फिल्टर लगा रहता है और पीछे वाली साइड से ये नोजल निकलती है। तो इसी का सारा कमाल दिखाऊंगा आपको आज मैं कि कैसे आप बिना डैशबोर्ड खोले, बिना कुछ किए, अगर आपका एसी सिस्टम आपको लग रहा है कि क्लीन करना है, आपको कॉइल क्लीन करनी है, तो उसको आप कितने अच्छे तरीके से, कितने प्यारे तरीके से आप सिर्फ इसी की मदद से आप बहुत आराम से क्लीन कर सकते हैं। ये आपको ढूंढनी पड़ेगी आपकी गाड़ी में, मतलब क्विड में तो ये नीचे है हीट शील्ड के जस्ट। तो इस ड्रेनेज पे आपको क्या करना है, जो आपका AC foam cleaner है उसकी जो पाइप है वो आपको यहाँ पे घुसानी है। याद रखना, अगर आपकी गाड़ी में चूहों की स्मेल है, मतलब डिसइंफेक्टेंट आपको लग रहा है ज़्यादा है, तब तो आपको लाइजोल के साथ में ये मिक्सचर करना है, मतलब लाइजोल अंदर ही रहेगा आपकी पाइप में और पाइप आप अंदर घुसा दोगे, उसके बाद में फॉर्म स्प्रे करना है यहाँ पे। अगर चूहों की स्मेल नहीं है, आपको लग रहा है कि खाली आपका एसी थोड़ा मतलब कॉइल गंदी हो रखी होगी, तीन चार साल अगर आपकी गाड़ी को हो गए हैं, तब आपको नॉर्मल इसी से मतलब खाली फॉर्म क्लीनर ही अंदर स्प्रे करना है। तो ये पाइप आपको एकदम एक्सट्रीम आगे तक जहां तक जा सके वहां तक घुसा देनी है और उसके बाद में फॉर्म स्प्रे करना है जब तक ये बाहर आना शुरू ना हो जाए। आपको लगे कि हाँ ये देखो वैसे बाहर आना शुरू हो गया ना, अब मैं प्रोसेस यहाँ पे रोक दूंगा, मतलब यहीं पे मेरे को अभी स्टॉप कर देना है ये फर्स्ट टाइम में, राइट। अब जो ये ड्रेनेज है ना, यहाँ पे हमारे को एक ब्लॉकेज लगानी पड़ेगी, मतलब इसको जो ड्रिप कर रहा है ना नीचे ये मेरा फोम, इसको रोकने के लिए यहाँ पे मैं कुछ कपड़ा वपड़ा फंसा दूंगा या कोई चीज़ फंसा दूंगा, सो that कि ये पूरा एकदम से ड्रिप ना हो जाए नीचे, और ऐसे करके मेरे को गाड़ी को थोड़ी देर छोड़ देना है, मतलब कम से कम 10-15 मिनट के लिए गाड़ी को ऐसे ही रहने देना है। अभी कुछ भी एसी वेसी मुझे ऑन नहीं करना है, ऐसे ही रहने देना है। तो अभी इतना हो गया हमारा। उसके बाद में आप देखेंगे नीचे ड्रिप कर रहा है हल्का हल्का, तो एक कैच पैन नीचे रख देंगे, कैच पैन में अपने आप होता रहेगा नीचे ड्रेन। अब आपको क्या करना है, जब ये पूरा आपको लगेगा 10-15 मिनट हो चुके हैं, तब आपको गाड़ी स्टार्ट करनी है। वो ब्लॉक ही रहने देना है, ठीक है, मतलब ड्रेनेज ब्लॉक ही रहने देना है, अभी उसको खोलना नहीं है। तो अभी आपको गाड़ी ऑन कर लेनी है, ऑन करके आपको एसी एक नंबर पे चला के छोड़ देना है कम से कम 5-10 मिनट के लिए, ठीक है। इतना मेरा हो गया। उसके बाद में मुझे ड्रेनेज जो थी वो ब्लॉकेज वापस निकाल लेना है। वापस निकालने के बाद में गाड़ी ठंडी होने देनी है। ठंडी होने के बाद में फिर से एक बार ये प्रोसेस रिपीट करना है पूरा। तो जब ये प्रोसेस दो बार हो जाएगा, उसके बाद में अपने को ब्लॉकेज वहां से निकाल देना है। निकालने के बाद में फिर आप देखेंगे इतना कचरा आपके एसी सिस्टम से निकलेगा ना, आप बिलीव नहीं कर पाओगे, ठीक है। ये देख रहे हैं पूरा गंदगी अंदर से निकली है मेरे एसी सिस्टम से। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है एसी को क्लीन करने का। पर ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि जब सारा प्रोसेस आप करेंगे, एक बार आपको मैं सही तरीके से समझा देता हूँ, सही तरीके से समझ लेना, कभी गलती नहीं कर पाओगे। सबसे पहले आपको आपका लेना है फोम क्लीनर। फोम क्लीनर लेने के बाद में ड्रेनेज ढूंढना है। ड्रेनेज ढूंढने के बाद में उसमें इंजेक्ट कर देना है। इंजेक्ट करने के बाद में उसको ब्लॉकेज कर देना है वहाँ पे जो आपकी ड्रेन पाइप है उसको आप ब्लॉक कर देंगे। ब्लॉक करने के बाद में पंद्रह मिनट छोड़ दो। पंद्रह मिनट छोड़ने के बाद में फिर आपका गाड़ी का एसी आपको ऑन करना है। ब्लॉकेज वहाँ पे वैसे का वैसा ही रहेगा। एसी ऑन करने के बाद में जैसे आप ऑफ करोगे, गाड़ी को थोड़ा ठंडा होने देना है, कूल, क्योंकि वहाँ पे साइलेंसर लग रखा है, आपके हाथ जल जाएंगे, मैं इसलिए बता रहा हूँ।
तो उसको ठंडा होने देना है, ठंडा होने के बाद में ब्लॉकेज वहाँ से निकाल देना है, निकालने के बाद में पानी ड्रिप होने देना है। ड्रिप जैसे ही पूरा हो जाएगा, वो कंप्लीट होने के बाद में फिर आपको एक बार ये प्रोसेस रिपीट करना है। पर याद रखना, सारा काम करने के बाद में वहाँ से वो ब्लॉकेज निकालना मत भूलना। उसका कारण ये है, अगर वो आपने नहीं निकाला तो आपके डैशबोर्ड के नीचे यहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाएगा एसी के कंडेंसेशन का। और किसी के अगर मान लो प्रॉब्लम आती है ना ये, किसी को क्या है कि वेंट्स में आपके यहाँ से पानी ड्रिप होना शुरू हो जाता है, यहाँ से नीचे आना शुरू हो जाएगा, इस तरफ़ से नीचे आना शुरू हो जाएगा पानी, वो आपकी ड्रेन जो है ना वो ब्लॉक रहती है, तो उसको आप क्लीन कर लोगे ना तो आपका ये समस्या एक तो हल हो जाएगी, क्योंकि उस पानी को निकलने की जगह ही नहीं रहती और आपकी कॉइल जो है वो कूल ही होती रहती है। तो इतना हम कम कर लेंगे तो बहुत बढ़िया रह जाएगा। आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।